नमस्कार बहुत स्वागत है आपका दोस्तों मातारानी की किर्पा होना अपने आप में एक बहुत ही चमतकार है और जीवन में अगर मातारानी की किर्पा हो जाये तो उससे ज़्यादा मनुस्क्यों क्या चाहिए आ दी सकती सभी देपताओं की पूजा ना कर सिर्फ दुरुगा मा की पूजा करते हैं तो जीवन मिच मत कर तो होने ही है वैसे तो मा को मनाने के लिए बहुत सारे उगाए हैं लेकिन मा सच में आपके उपर किरपा कर रही है या नहीं ये बात माईने रखती है अब जैसे पहले हम आपको बता देते हैं अबान लेते हैं आपके घर में बहुत सारे गिस्ट आया है आपने सब का खातरी तो किया बहुत अच्छे से सब किया लेकिन कौन से हैं ऐसे जो दिल से आपके लिए दुआ मांग रहे हैं जो चाहते हैं नहीं सच में आप उचा उठे आपको कोई मनोकाम नहीं तो वो पुर्ण करन के जाते हैं या फिर खाए पिये हाँ दोये चल दिये वाला सिस्टम नहीं यहां पर माता रानी की किर्पा होगी और सच्छे दिल से अगर आप करते हैं तो जरूर होगी मा की अरादना करते रहें यकीन मानिये भले ही आपके नाते रिष्टे आपके साथ ना रहें लेकिन मा आपके साथ है हमेशा बस यही भाव रखिए फिर देखिए मा की किर्पा कैसे होती है कुछ समझ में आए या ना आए मा को सिर्फ एक बतासा और दो लॉंग नित्य दिन इतना ही काफी है और पूरे नारात्रा में सिर्फ एक दिन गुढ़ल का पुस्प ने ला ला गुऑल का पुस्प होता है बस उसकी माला पुस्प जितनी हो वो आपकी इक्षा पर है एक पाँच ग्यारा एक सो आठ उसमें कहीं कोई नहीं है दिक्कत बस एक भी दिन अगर आप माला अर्पित करते हैं तो जीवन की तमाम बाधाएं दूर होती है हमारा टॉपिक यह नहीं है लेकिन अब हम बात करेंगे सुपसंकेतों की दोस्तों अगर आपको इस नवरात्रा में सुभा सुभा गाय दिख जाए तो इसका अर्थ होता है माता आपके उपर बहुत महरवान है और आपके दरवाजे पर आ जाए तो खाने जरूर दीजिएगा ये मा लक्ष्मी के आगमन का सूचक होता है कि माता किपा बरसा रही है अब चुकि देखने हैं आपने देखा होगा मा लक्ष्मी, मा सरसुती, गनेज जी जो बुद्धी के देव हैं, कार्थिके जी जो हमारे सत्रों से में रक्षा करते हैं सब कोई वहाँ पे रहते हैं पूरा मंडली है और सम मिलकर अगर किपा बरसा दें तो हमारा ये जीवन ही धन्य हो जाएगा तमाम परिसानियों से मुक्त हो जाएंगे वैसे तो सुक दुक दो भाई है हलके फुलके जीवन में परिसानी लगी रहती है लेकिन जब ज़्यादा परिसानी हो तो सिर्फ मा को भजे अगर आपको इस नवरात्रा में कहीं आप जा रहे हैं साप दिख जाए खास कर सफेद या गोल्डन कलर का दिखे तो ये ज़्यादा सूभ है वैसे साप दिखना ही सूभ है समझे कि माता रानी भोले बाबा की किरपा हो गई है आप पर दोस्तों अगर उल्लू रात में कहीं इन नो दिनों में दिख जाए तो इसका मतलब है लक्षमी जी आपके आसपास ही है बस आप उन्हें मार्क दें वो आपके घर में आएंगी हाँ एक बात का ध्यान रखिएगा इन दिनों में घर में नो दिनों तक जगड़ लडाईयां कलह कलेस बाद विबाद मत कीजिएगा घर को एकदम साप सुतरा रखें जैसे कोई आपके घर में महवान आते हैं तो घर सजाकर रखते है ना बिल्कुल वैसे ही इन नौ दिनों में घर को सजा कर रखे मा आ रही है आपके घर एकदम पवित्र और सांत अवातावरन बनाए रखे संभवो तो कपूर जलाकर पूरे घर में दिखाए आर्ति करे मा की सुबह साब इसे घर की नकारत्मक सकतियां दूर होंगी तो सकारत्मक चीजे तो आएंगी और घर में खुसाली आती है अगर इस नवरात्रा में आपको कोई लड़की सोलसिंगार की वी नव विवाहता दिख जाए तो इसका भी अर्थ होता है मातारानी चमचम पायल चमकाते हुए बस आपके ही घर आने वाली है कमल का पुस्प, नारियल इन सभी चीजों का दर्सन होने का मतलब ही होता है मा की किर्पा बरस रही है और अगर आपको इस नवरात्रा में इख दिख जाता है इख आप जानते हैं ने इख गन्ने का रस जो पीते हैं तब समझे जीवन में मिठास आने वाली है मिठास मतलब सब कुछ कुसल मंगल और अगर सुबह सुबह आपके नींदी खुलती है संख घंटे की आवाज से तो इसका भी मतलब है अब उठिये माता रानी आपको पुकार रही है उनकी अराधना कीजिए और मा का आशिरवाद छोली भर कर ले लीजिए पूजा करते समें सामने में पुस्प गिर जाए तो समभाल कर रखिए अपने लोकर वेगरे में लेकिन सुखा कर रखिएगा नहीं तो सड़ जाएगा ध्यान रखिए माता का आशिरवाद है फिला लम आपसे विदा लेते हैं हर हर महादेब